नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों आज हम लोग देखेंगे लूप के बारे में कि लूप क्या होता है। तो मैंने आप लोगों को बार बार बताया कि अपने कोड को जब कोई बार बार एग्जीक्यूट करना, क्या करना, बार बार उसे रन कराना, तो उसे हम लोग लूप का प्रयोग कहते हैं। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल की बात करें अगर हम लोग, तो जैसे आ, मैंने हेलो वर्ल्ड में, हेलो प्रिंट में, हेलो वर्ल्ड वाले प्रोग्राम मैंने आपको बताया, जब मुझे कोई एक, एक लाइन कोई प्रोग्राम रन कराना होता तो हम क्या करते हैं, बार बार उसे लिखते हैं कि print hello world, print hello world, print hello world. लेकिन जब हम किसी बड़ी कंपनी का प्रोग्राम बनाएंगे तो हमें इतना ज़्यादा लिखने के लिए हमें प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, तो हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पे वाइल लूप का प्रयोग करते हैं। तो हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों while loop. While loop repeat statement क्या करता है, ये एक स्टेटमेंट को रिपीट करता है आप और ग्रुप, ये स्टेटमेंट और ग्रुप को क्या करता है, रिपीट करता है। Of statement while is given condition is true, अगर वो कंडीशन ट्रू है तो it test condition before the executing the body of loops. तो ये हमारा क्या हो गया, वाइल लूप का डिफिनीशन हो गया दोस्तों। हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें एक प्रोग्राम रन कराते हैं। हम लोग एक प्रोग्राम रन करा के इसके माध्यम से देखेंगे, तब हमें एग्जैक्टली समझ में आएगा कि एक्चुअली में हमारा लूप कैसे काम करता है। मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम छोटा सा लिखा हुआ है, आप लोगों को दिख रहा होगा, अगर दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं दिख रहा है तो मैं इसको जूम कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो मैंने दिया है example of while loop, I is equal to one, while is I less than six, ठीक है, और प्रिंट आई, ठीक है। फिर यहाँ क्या लिखा, I is equal to one plus I plus one. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो है वाइल लूप कंडीशन प्रिंट कर रहा है और जब तक हमारा सिक्स नहीं आ जाता है तब तक ये क्या करेगा, प्रिंट करता रहेगा। इसके बीच में अगर हमें ब्रेक करना है तो ब्रेक स्टेटमेंट, पास करना है तो पास स्टेटमेंट, कंटिन्यू रखना है तो कंटिन्यू स्टेटमेंट का भी हम लोग प्रयोग करते हैं। तो वो हम आगे अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे ये सारी चीज़ें। अभी हम लोग बात कर रहे हैं वाइल लूप की, किसकी बात कर रहे हैं, वाइल लूप की बात कर रहे हैं। तो ये वाइल लूप की हमारी कंडीशन हो गई। अगर दोस्तों हम इसको रन कराते हैं तो हमारा क्या आएगा, वन से लेके फाइव तक का आएगा। क्योंकि फाइव इसलिए आएगा क्योंकि जो हमारा इंडेक्सिंग नंबर है वो जीरो से स्टार्ट होता है, ध्यान, ध्यान रखिएगा आप लोग। देखिए यहाँ पे हमने रन कराया तो देखिए यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे ले वन से लेके फाइव तक का आ, काउंटिंग आ गया दोस्तों। तो इस तरीके से हम लोग इसको रन करा सकते हैं। फॉर एग्जांपल की बात करें अगर हम लोग यहाँ पे इलेवन अगर कर दें तो देखिए क्या आता है, इलेवन कर देंगे तो टेन तक आएगा हमारा आराम से। देखिए यहाँ पे हमारा क्या आया, टेन तक आया। तो इस तरीके से क्या होता है, हमारा वाइल लूप दोस्तों रन करता है। हम आशा करते हैं कि वाइल लूप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। और इसी में अगर हम लोग एक प्रोग्राम और देख लें विथ इल्स के, इल्स का प्रयोग कैसे होता है हमारे वाइल लूप में, तो मैंने भी उसको छोटा सा प्रोग्राम यहाँ पे लिख के रखा हुआ है, आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा हुआ है जिसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आसानी से। और मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, जूम करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि कैसे जो है वाइल लूप का प्रयोग होता है। देखिए हम लोग वाइल विथ एल्स, ठीक है, count zero, while count greater than five हमने दे दिया यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या दिया हमने, यहाँ पे दिया print count is less than five. देखिए एक्चुअली क्या है, ये हमारा काउंट है, कौन सा काउंट है ये, ठीक है, और ये क्या है हमारा स्ट्रिंग है, तो ये ये सब में प्रिंट होगा इसी तरीके से। फिर यहाँ पे क्या दिया है, काउंट काउंट प्लस वन, ठीक है, बार बार क्या होगा, ये count plus one, count plus one, count plus one होता रहेगा ऑलवेज, ठीक है। और जैसे ही हमारा ये खत्म होगा, हमारा फाइव आ जाएगा, वैसे ही क्या प्रिंट करेगा, count is less than five, क्या करेगा, count is less than five करेगा। तो हम लोग इसको कंट्रोल सेव करके रन करा के दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए यहाँ पे दिया है, क्या दिया हुआ है, zero is less than five, one is less than five, two is less than five, three is less than five, four is less than five और फाइव is less than five दिया हुआ है, ठीक है। क्यों five is less than five क्यों दिया हुआ है, क्योंकि भाई फाइव फाइव से कम तो है नहीं, फाइव फाइव तो कम से तो है नहीं, तो, तो या तो बराबर का मसला है। तो इल्स हमारा तब काम करता है, आप लोगों को पता है कि जब हमारी इफ़ कंडीशन रॉन्ग हो जाती है तो हमारा इल्स वहाँ पे काम करता है। तो दोस्तों ये हमारा आसानी से इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, निकाल सकते हैं। अगर हम लोग कहें एक प्रोग्राम और देखने के लिए, तो हम लोग एक प्रोग्राम और देख लेते हैं थोड़ा सा, ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना रह जाए कोई, कभी ज़िंदगी में कभी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जैसे मान लो हमने क्या दिया, I is equal to one दिया, I is equal to क्या दिया, वन दिया, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे क्या दिया, वाइल लूप दिया, while I less than ten हमने दे दिया, ठीक है। और हम लोग फिर यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट हेलो कौन, हमने दे दिया हेलो uniqueonlineguru, ठीक है। हमने क्या दिया यहाँ पे, हमने आपको दे दिया uniqueonlineguru. अब देखिए जैसे ही हमने अपने यहाँ पे uniqueonlineguru दिया, अब ये क्या करेगा, देखिए अब अगर इसको प्रिंट करेंगे तो इनफाइनाइट जाएगा, लेकिन हमें इनफाइनाइट नहीं देखना, हमें क्या करना है, टेन तक ही काउंट करना है। तो I is equal to क्या करेंगे, I plus I plus one कर देंगे। ऑलवेज क्या होता है, I plus one, I plus one होता रहेगा तब तक जब तक ये आपका सोल्यूशन पूरा नहीं देगा। जैसे हम लोग इसको प्रिंट करेंगे, देखिए जैसे ही हमने क्या किया, इसको प्रिंट किया, यहाँ पे देखिए hello uniqueonlineguru, hello uniqueonlineguru ten times इसने क्या किया, प्रिंट कर दिया। दिख रहा है आपको, hello uniqueonlineguru, hello uniqueonlineguru ten times ने क्या किया, प्रिंट कर दिया आसानी से दोस्तों। तो ये हमारा क्या होता है, वाइल लूप देख लिया हमने, और वाइल लूप में हमने इल्स के साथ भी देख लिया दोस्तों। तो हम आशा करते हैं कि आप लोगों को वाइल लूप बहुत अच्छे समझ में आएगा। अगर आपको लगता है कि कोई इसमें सुझाव देना चाहिए या फिर हमें कुछ और भी अच्छा करना चाहिए, तो बिल्कुल आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा और आपके कमेंट के आधार पर ही मैं अपना अगला वीडियो बनाऊंगा दोस्तों, ठीक है। अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।